सब्सक्राइब कीजिए Prathamesh Jyotish channel को ताकि हर वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले प्राप्त हो।
तुला राशि का स्वामी शुक्र ग्रह है। राशि चक्र की ये सातवीं राशि होती है। इस राशि के व्यक्ति मनमौजी होते हैं, सभी के साथ व्यवहार बनाकर चलते हैं। ये योजनाएं बनाने में माहिर होते हैं, परंतु दूसरों को हानि ना पहुंचे इसका पूरा ध्यान रखते हैं। कोई भी कार्य खुद के विवेक से करना पसंद करते हैं। ये लोग न्यायप्रिय होते हैं, झूठ इन्हें बर्दाश्त नहीं होता। दूसरों की भलाई करने के लिए ये सदैव तैयार रहते हैं। अपने कार्यों के प्रति जिम्मेदार होते हैं। इस राशि की स्त्री को पति तथा पुरुष को पत्नी भाग्यशाली मिलती है। जीवन में स्थिरता, प्रगति तथा सुख समृद्धि पाने के लिए तुला राशि के जातकों को प्रतिदिन माँ लक्ष्मी जी के समक्ष देसी घी का दीपक जलाना चाहिए। ऐसा करने से आपके जीवन में सुख समृद्धि का आगमन होगा। इसके अलावा बुधवार के दिन अपने घर मनी प्लांट का पौधा लगाने से आर्थिक समस्याएं आपकी दूर होती हैं। अगर आपके दाम्पत्य जीवन में कुछ चुनौतियां आ रही हैं तो आप मंगलवार के दिन लाल वस्त्र में जटायुक्त नारियल बांधकर बहते हुए जल में उसे प्रवाहित करें। इस उपाय को करने से दाम्पत्य जीवन में चली आ रही परेशानियां दूर होती हैं। अगर आप कर्ज से परेशान हैं और उससे मुक्ति पाना चाहते हैं तो दीपावली की रात्रि में लक्ष्मी पूजन के समय कमल के गट्टे की माला माता के चरणों के पूजा स्थान पर रखें और पूजा के बाद उसे अपनी तिजोरी में रख दें। ऐसा करने से जल्दी आपको आर्थिक परेशानियां आपकी दूर हो जाएंगी। अगर शिक्षा में बाधाएं आ रही हैं, उसमें सफलता पाने के लिए आप चींटियों को रोजाना आटा खिलाएं। शुक्रवार के दिन अपने शरीर पर कोई गुलाबी रंग का वस्त्र पहने और इत्र लगाएं। ये उपाय आपको शिक्षा के क्षेत्र में कामयाबी दिलाएगा। वायु तत्व प्रधान तुला राशि का स्वामी शुक्र होता है। इसके कारक ग्रह बुध, शुक्र और शनि माने गए हैं। इसका भाग चर है और तुला लग्न की बाधक राशि सिंह और बाधक ग्रह सूर्य है। लाल किताब के अनुसार सातवें भाव में तुला राशि मानी गई है, जिसके शुक्र का पक्का घर भी साथ ही माना जाता है। यदि आप तुला राशि के जातक हैं तो आपके लिए यहाँ लाल किताब के अनुसार कुछ सामान्य सलाह दी जा रही है। तुला राशि का जो ग्रह होता है वो शुक्र होता है। यदि आपकी कुंडली में शुक्र खराब है तो आपको सावधानी और कुछ उपाय अपना सकते हैं। शुक्र खराब होने और अशुभ शुक्र की कुछ निशानियां होती हैं जिससे आप पता लगा सकते हैं कि आपका शुक्र खराब है या नहीं। शुक्र के साथ राहु का होना अर्थात स्त्री तथा दौलत का असर खत्म, ये खराब शुक्र की निशानी होती है।
त्वचा में विकार होते हैं। पत्नी से अनावश्यक कलह तथा विवाद भी अशुभ की निशानी होता है। अगर आपका शुक्र अशुभ है तो आपको कुछ सावधानियां बरतनी चाहिए। खासकर शुक्रवार को खटाई ना खाएं, पत्नी के साथ संबंध अच्छे बनाकर रखें, खुद को और घर को साफ सुथरा रखें, कभी भी गंदे या फटे पुराने कपड़े ना पहने, शरीर को जरा भी गंदा ना रखें। अगर उपाय की बात करें तो सुगंधित इत्र या सेंट का प्रयोग करें, पवित्र बने रहें, लक्ष्मी जी की उपासना करें, सफ़ेद वस्त्र का दान करें, भोजन का कुछ इस हिस्सा गाय, कोए और कुत्ते को दें, शुक्रवार का व्रत रखें, दो मोती लेकर एक पानी में बहा दें और एक अपने पास रखें। इस प्रकार कुछ सरल से उपायों द्वारा आप अपने शुक्र को अच्छा कर सकते हैं।
वीडियो पसंद आए तब लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर कीजिए। धन्यवाद।